हाई नमस्ते दोस्तों आज 15 सितंबर मंगलवार का दिन है और आज का दिन इस पेशल इसलिए क्योंकि स्री गंगानगर से कोटा जाने वाली 02982 स्री गंगानगर कोटा एक जाम इस पेशल का आज आखरी दिन है और यह आखरी वार बिकाणेर के स्टेशन पर आएगी फिर टाइम है 11 सावा 11 बजगे इसलिए सारत तरफ अंधेरा है और हम हमारी कार से इसको इसपोट करने के लिए इसको जा रहे है तो पहले थोड़ा सा यह दिरिश्य दिखा लेते वीका ने रात की बाओं में कैसा लग रहा है खुल सूरत लाइटों से अच्छा दिए बिलकुल कोई भीड कोई शोड शराबानी सोई हुई सडके और उनमें से निकलती है हम सिर्फ गाड़ी को एक्सपोज करने के लिए गाड़ी को स्पोट करने के लिए आपके लिए हम जा रहे और इसके बाद यह बना के आपको दिखाएंगे वीडियो अच्छा लगे तो जरूर ला के शलंबा ह। हाई नमस्ते दोस्तों मैं आपका दोस्त राकेश शर्मा अजबीका नेर की रेलो इस्टेशन पर हूँ और विका नेर से आज JEE नीट परिक्षारतियों के लिए चार्ज श्पेशल ट्रेन जो रेल्वे ने बताई थी वो विका नेर के पांस शेरों को जो कनेक्ट करने वाली थी वह रेल्वे के इस निरिने से पर आ रही है वह है 02982 स्री गंगा नगर से कोटा एकजाम श्पेशल श्री गंगा नगर से कोटा एकजाम श्पेशल ये गंगा नगर से तो डिपार्चर आज हुई है और कल ये सुबह कोटा पहुचेगी इसके लोकों की बात करें तो इसमें पहली बार लोको इसका ट्विन एलको लग रहे है दोनों ही ट्विन जो की WDM3A सिरीज के हैं और पहली बार हमने देखा है इसको इतने लंबे समय में कभी इसमें एलको नहीं लगे आज स्मट्ट्यून एलको आ रहे जो एक सुखद विशय है क्योंकि एलको की आवाज चुगिंग साउंड और एलको की स्मूखी की तिक में माला देखती हुआ है प्रकेर में माला देखती हुआ है गजय रकुरी, बुल्सने छेट कर दो कर दो खो... आज विन एलको आरे जो एक सुखत विश है क्योंकि एलको की आवाज चुगिंग साउंड और एलको की स्मोकिंग यह तो देखने वाला देखते ही बनता है परंतु चुगी रात है तो इसलिए स्मोकिंग हम नहीं देख पाएंगे पहला इसका डिपार्चर 4 सितंबर 2020 को हुआ था करीब 35,000 से अधिक परिक्षार्थियों का सेंटर राजरस्थान में अलग अलग शहरों में आया है इसलिए जेई और नीट परिक् आठ लग परिक्षार्थियों ने रजिस्ट्रेशन करा है इन में से –करीब 15,000 से अधिक परिक्षार्थियों का सैंटर राजरस्थान के अलग अलग शहरों में आया है राज़िस सरकार ने परिक्षार्थियों को साऊलियत देने और परिक्षा को सफल बनाने के लिए डे semi ये से देंच लाने का लूट किया सा इन ट्रेनों में प्रक्षार्तियों को एड्मिट कार्ड यानि एक्जाम आईटी दिखा करी प्रवेश मिलेगा साथ ही रेलवे दौरा ट्रेन के अन रिजर्व टिकेट भी जारी किये जाएंगे बीच के स्टेशन पर भी अन रिजर्व काउंटर रेलवे खोलेगी स्टेशनों पर अन रिजर्व टिकेट काउंटर भी खोलेगी चात्रों को टिकेट काउंटर पर टिकेट लेने के लिए और ट्रेन के अंदर सफर करने के लिए अपनी एक्जाम आईडी दिखानी होगी जिसके बाद वे यात्रा कर सकते हालांकि टेनों में अन्रिजल्टिकेट टेल्वे की यूटियस ओन मुबाईल एक्से भी दिया जासके रही विशेश बात है क्योंगि मुझे अन्रिजल्टिकेट बात है क्योंगि मुझे बात है क्योंगि मुझे बात है अन्रिजल्टिकेट बात है 16 गंटे 5 मिनट ये रस्ते में कुल 23 होट के साथ चलेगी और कुल 917 किलो मिटर का डिस्टेंस पार करेगी मैक्सिम्म पर्मिसेबल इसकी स्पीड है 100 और एवरेज स्पीड है 37 किलो मिटर स्री गंगानगर से ये 18 बजे स्टार्ट होईगी चलेगी और सुबह 10 बजे 9 दिन एक रात पूरी करने के बाद सुबह कोटा पहुचेगी 10 बजकर 5 मिनट आज जो दमदूसरी टेंग दिखा रहे हैं 02982 स्री गंगानगर से कोटा के लिए जालावाड सीटी स्री गंगानगर जालावाड सीटी सुफर हास्ट परिक्षाइश स्पेशल सेवाओं का हम आज बात करें जे इमेंस नीट इंडिये त्यादिक प्रिक्षावर्तियों की स्विधा के लिए गंगानगर से कोटा और कोटा से गंगानगर आयम जालाबाट के लिए स्पेशल ट्रेन चलाई जारी है उनिवार कोटा से 17 वज़के 20 मट पर रवाना होकर अगले दिन 9.50 बजे स्री गंगान अगले दिन 10 बजे कोटा पहुंचेगे तो दोस्तों एंजोई लीजिए नई ट्रेन नया लेजबी कोचों से सुसंजीत डबल एलकों के साथ पहली वारा रहत होई आप देखेंगे मेरे साथ मैं आपका देश्राक्य श्रमा और अगर आपकोई मेरा वीडियो अच्छा और अपनी भावनों के बिवक्ति कमेंट के मादम से मुझे जरूर जरूर देना मैं कमेंट का बहुत इंदजार करता हूँ आपका सयोग सदे वांचित है थेंक्यू फ्रेंड हैवे नइश दे